रामकली गांव की सबसे बुजुर्ग महिला थीं। उनकी झुर्रियां कहानियां सुनाती थीं और उनकी आंखों में एक गहरा समंदर छुपा था।
रामकली कुछ देर चुप रहीं, फिर धीरे से बोली, बेटा, मेरी कहानी है प्यार और फिराक की। उन्होंने एक लंबा सांस लिया और कहा,
शादी से एक हफ्ते पहले बारिश हुई, नदी का बहाव तेज हो गया। कृष्ण को पार उतरना था, वो मुझे आखिरी बार देखना चाहता था। नदी में गिर गया, उसका कुछ नहीं मिला।
स्टार्टिंग में जो वॉइसेस अभी प्ले हुई है उन्हें सुनकर आपको लगा होगा कि यह वॉइसेस एलेवन लैब्स से जनरेट की गई है, लेकिन इनमें से कोई भी वॉइस एलेवन लैब्स से जनरेट नहीं की गई है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे एआई टूल के बारे में बताने जा रहा हूं जिससे आप फ्री में वह सभी वॉइसेस जनरेट कर सकते हैं जो आपको एलेवन लैब्स में मिलती हैं। ai voice जनरेट करने के लिए मैंने पहले भी आपको कई टूल्स के बारे में बताया है, लेकिन उन सब में आपको वह वॉइसेस नहीं मिल पाती जो आपको एलेवन लैब्स में मिलती हैं। लेकिन आज के टूल में आपको वह सभी वॉइसेस मिलेगी जो आपको एलेवन लैब्स में मिलती है और इन सभी वॉइसेस को आप फ्री में इस्तेमाल कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि बहुत से लोग वीडियो को पूरा देखते नहीं हैं और फिर वह टूल को सही से इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। फिर कमेंट करते हैं कि जो वीडियो में बताया है वह नहीं हो रहा है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउजर में टाइप करें पीका आर्ट और पहले वेबसाइट पर क्लिक करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे। यहां पीका आर्ट पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट आप डायरेक्ट गूगल से क्रिएट कर सकते हैं, डिस्कॉर्ड से कर सकते हैं या फिर ईमेल से कर सकते हैं। लेकिन यहां पर आप अपना अकाउंट ईमेल या गूगल से क्रिएट करें। तो अभी मैं गूगल से अपना अकाउंट यहां क्रिएट कर लेता हूं। अकाउंट क्रिएट करने के बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। पीका आर्ट में आपको बहुत से फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि आप टेक्स्ट से वीडियो बना सकते हैं, इमेज से वीडियो बना सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम एलेवन लैब्स की तरह यहां वॉइस जनरेट करेंगे। वॉइस जनरेट करने के लिए सबसे नीचे आएंगे और यहां पर ऑप्शन है अटैचमेंट का, जहां लिखा है इमेज और वीडियो। यहां पर क्लिक करेंगे और अपने मोबाइल या कंप्यूटर की गैलरी से कोई भी इमेज या वीडियो को यहां इंपोर्ट करेंगे। आप कैसी भी वीडियो या इमेज को यहां पर इंपोर्ट कर लीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब तक हम यहां पर इमेज या वीडियो को इंपोर्ट नहीं करेंगे तो पीका आर्ट में हमें वॉइस जनरेट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। इमेज या वीडियो सेलेक्ट करने के साथ ही यहां एक नया ऑप्शन लिप सिंक ओपन हो गया है। अब हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। लिप सिंक पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने अब इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहां सबसे ऊपर ऑप्शन है जनरेट टेक्स्ट टू ऑडियो, उसके नीचे एक बॉक्स है जहां पर हमें अपनी स्क्रिप्ट डालनी है, जिस स्क्रिप्ट से हमें यहाँ वॉइस जनरेट करनी है। अब यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है 250। अब यहाँ बहुत से लोगों को लग रहा होगा कि हम यहाँ पर सिर्फ 250 वर्ड्स की स्क्रिप्ट को ही वॉइस में जनरेट कर सकते हैं, लेकिन आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हम फ्री में अनलिमिटेड स्क्रिप्ट को वॉइस में जनरेट कर सकते हैं, लेकिन एक बार में यहाँ 250 वर्ड्स तक को ही हम वॉइस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैंने पहले से ही एक स्क्रिप्ट को यहाँ पर लिख करके रखा हुआ है, उसे मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद नीचे ऑप्शन है वॉइस का, यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ वह वॉइस ओपन हो जाएगी और यहाँ आपको वह सभी वॉइसेस देखने को मिल रही है जो आपको एलेवन लैब्स में मिलती है। आप यहाँ पर क्लिक करके इन वॉइस को सुन सकते हैं। अब आपको जिस वॉइस को भी इस्तेमाल करना है, सिंपल उस वॉइस पर क्लिक करेंगे तो वह वॉइस सेलेक्ट हो जाएगी। एलेवन लैब्स में सबसे पॉपुलर वॉइस एडम की है और ज्यादातर यूट्यूबर एडम की वॉइस को ही इस्तेमाल करते हैं, तो मैं भी यहां पर एडम की वॉइस को सेलेक्ट कर लेता हूं। अब वॉइस जनरेट करने के लिए यहां जनरेट वॉइस पर क्लिक करेंगे और कुछ ही सेकंड में हमारी स्क्रिप्ट यहां वॉइस में जनरेट हो चुकी है। अब जनरेटेड वॉइस को सुनने के लिए आप यहां प्ले पर क्लिक करके अपनी इस वॉइस को सुन सकते हैं।
रामकली गांव की सबसे बुजुर्ग महिला थीं। उनकी झुर्रियां कहानियां सुनाती थीं और उनकी आंखों में एक गहरा समंदर छुपा था। हर शाम बच्चे उनके आसपास जमा हो जाते, उनकी कहानियां सुनने के लिए। एक शाम एक जिज्ञासु बच्चे ने पूछा, दादी, आप इतनी दुखी क्यों रहती हैं?
और अपनी इस वॉइस को डाउनलोड करने के लिए यहां डाउनलोड पर क्लिक करके इस वॉइस को डाउनलोड कर सकते हैं। अब इसी तरह अपनी आगे की स्क्रिप्ट को कॉपी करेंगे और यहां पर पेस्ट करेंगे। जनरेट वॉइस पर क्लिक करके अपनी आगे की स्क्रिप्ट को वॉइस में जनरेट कर लेंगे। इसी तरह अपनी पूरी स्क्रिप्ट को आप यहाँ फ्री में ai voice में कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको कोई लिमिट नहीं है, जितनी चाहे उतनी वॉइस आप यहाँ जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टूल के साथ।